हालो मैं दिया फ्रैंड्स कैसे हैं आप स्वागत है आपका आपके अपने चैनल प्रदीप लीगल हेल्प में मैं आपका दोस्त प्रदीप गौर्ड एडोकेट आज किस वीडियो में हम बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं कोई पत या पतनी बिना तलास लिए दूसरी साधी कर सकता है क्या अपने पहले वाले पत या पतनी के जीवन काल में दूसरी साधी कर सकता है क्या क्या यह करत्य अपराद की स्रेडी में आएगा और दूसरी साथी वालेड होगी या नहीं सो फ्रांट्स आईए सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको बता दें कि कोई भी पत या पतनी बिना तलाख लिए अपने पहले वाले पतिया पतनी के जीवन काल में दूसरी साथी नहीं कर सकता है ऐसा करत्य अपराद की स्रेडी में आता है जो कोई पतिया पतनी बिना तलाख लिए अपने पहले वाले पतिया पतनी के जीवन काल में दूसरी साथी करेगा उसको IBC इंडियन पैनल कोड भारती दंड सहिता की धारा 494 के तहट दंडित किया जाएगा इसमें साथ वर्स्तक की सजा का प्राधान है साथ वर्स्तक की सजा या जुर्वाने से दंडित किया जाएगा अब हम बात करें कि इस इस्थित में दूसरी साथी वैलेट है या नहीं तो दूसरी साथी वैलेट बिल्कुल भी नहीं है दूसरी साथी सून है सून अर्थात ऐसा मानों की साथी हुई ही ना हो अर्थात दूसरी पत्नी अपने पती से किसी भी प्रकार का क्लेम नहीं कर सकती है तो फ्रांस ये थी कुछ important जानकारी यद आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्राइब बार देख रहे हैं और अब ही तत चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सकाइब कर दें और अपने दोस्तों में ज़्याद से ज़्यादा सेर करें